हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं बिहार बीएड 2023 का जो ऑनलाइन फॉर्म है वो यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे कि आज इस फॉर्म को आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना कोई देरी के। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन होगा जहाँ पे आप देखेंगे आपके सामने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको जब इसके ऊपर जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज जो है वो ओपन होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा, जहाँ पे सबसे पहले आपका नाम पूछा जाएगा। तो आपको यहाँ पे पहला नाम, मिडिल नेम और लास्ट नेम जो होगा आपको फिलअप करना होगा। जैसे मान लीजिए अगर आपका नाम अनिल कुमार है तो अनिल आपका यहाँ पे फर्स्ट नेम होगा और यहाँ पर कुमार आपका लास्ट नेम होगा। लेकिन अगर मान लीजिए आपका नाम अनिल कुमार सिंह है तो अनिल आपका पहला नाम होगा, कुमार आपका मिडिल नेम और सिंह आपका लास्ट नेम होगा। जै, जैसा भी आपका नाम होगा आपको वो यहाँ पे फिलअप कर लेना है। इसके बाद आपका जो डेट ऑफ बर्थ है जो कि मैट्रिक के सर्टिफिकेट में है वो यहाँ पे डालना है। उसके बाद आपका जेंडर क्या है, मेल, फीमेल या ट्रांसजेंडर है, आपको यहाँ पर सिलेक्शन करना है। इसके बाद आपके बाद आपके पापा का नाम क्या है, मैट्रिक के सर्टिफिकेट में आपको वो लिखना है और आपके मम्मी का नाम क्या है, आपको मम्मी का नाम यहाँ पर फिलअप करना है। इसके बाद आपका जो ईमेल आईडी है आपको अपना ईमेल आईडी देना है और यहाँ पर एक पासवर्ड बनाने के लिए कहा जाएगा जो 8 से 20 कैरेक्टर का बीच का होना चाहिए। और ध्यान रखना है इसमें कैपिटल लेटर कम से कम एक होना चाहिए और स्मॉल लेटर कम से कम एक होना चाहिए। कोई एक नंबर होना चाहिए जैसे 1 2 3 या कोई at the rate hash star, इस प्रकार का आपको पासवर्ड बनाना है जो कि 8 से 20 कैरेक्टर का होना चाहिए। उसी पासवर्ड को कंफर्म भी करना है और फिर आपके बाद जो मोबाइल नंबर आपके पास में होगा वो आपको यहाँ मोबाइल नंबर डालना है। और इस कैप्चा कोड को एंटर कैप्चा में फिलअप करने के बाद साइन अप के ऑप्शन आएगा, आपको साइन अप के ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ पे फिर आपके बाद यहाँ पे फॉर्म का प्रीव्यू होगा, देख लेंगे जो डिटेल भरें वो सही है कि नहीं है। अगर सब कुछ सही है तो कंफर्म के ऊपर क्लिक करेंगे, अगर कुछ गलती है तो यहाँ पे चेंज का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप चेंज करके सही कर सकते हैं। सब कुछ सही होने के बाद आपको ओके के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपकी ईमेल पे या मोबाइल के ऊपर एक ओटीपी आएगा। अब यहाँ पे देखेंगे एक्टिवेट योर अकाउंट का ऑप्शन आएगा, आपको एक्टिवेट योर अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। जो आपने अपना ईमेल आईडी दिया है उस ईमेल आईडी को यहाँ पे लिखना है। उसके बाद जो ईमेल आईडी पे या मोबाइल पे जो ओटीपी रिसीव हुआ वो यहाँ पर डालना है और सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे, ओटीपी डालने ही यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे हो जाएगा, जहाँ पे लिख के आ जाएगा कि आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है। अब यहाँ पर क्लिक here to login का ऑप्शन आएगा, आपको क्लिक here to login के ऊपर क्लिक कर कर अब यहाँ पे लॉगिन के ऊपर जाना है। तो यहाँ पे साइन इन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, साइन इन के ऊपर क्लिक करना है और आपने जो ईमेल आईडी भरा था वो यहाँ पे ईमेल आईडी देना है और आपने जो पासवर्ड बनाया था वो यहाँ पे डालने के बाद सबमिट के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पर आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने एक पेज ओपन होगा जहां पर आपको माई एप्लीकेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको माई एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करते ही यहाँ पे प्रोग्राम का सिलेक्शन करने के लिए कहा जाएगा। तो यहाँ पे आपको बीएड का सिलेक्शन करके प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे देखेंगे एक डिक्लेरेशन होगा, इस डिक्लेरेशन के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर ऐड द प्रोग्राम का ऑप्शन आएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एप्लीकेशन डिटेल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको नाम पूछा बोलेगा भरने के लिए, तो यहाँ पे कैंडिडेट का नाम हिंदी में बोल रहा है, तो यहाँ पे आपको नाम लिखना है अपना। मान लीजिए अनिल लिखा, स्पेस देंगे ऑटोमेटिक हिंदी में हो जाएगा। उसके बाद कुमार लिखकर स्पेस देंगे, आपका नाम हिंदी में हो जाएगा। अगर मान लेते हैं अगर आप मोबाइल से भर रहे हैं और नाम हिंदी में नहीं हो पा रहा है तो आप सिंपल क्या कीजिएगा, गूगल ट्रांसलेटर में जाना है और वहाँ पे आपको नाम अपना इंग्लिश में लिखकर हिंदी में कन्वर्ट कर लेना है और फिर से कॉपी कर कर यहाँ पे फिलअप कर देना है। अब इसके बाद पापा का नाम और आपके मम्मी का नाम यहाँ पे डिटेल देखेगा। इसके बाद यहाँ पे आपका पूछेगा निवासी, यानी कि आप बिहार के निवासी हैं या बिहार के अदर स्टेट से हैं, आपको उसका सिलेक्शन करना है। इसके बाद नेशनैलिटी होगा तो यहाँ पे आपको इंडियन का सिलेक्शन करना है और कैटेगरी आपका कौन सा है, जैसे कि आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जैसे कि S C, S T, O B C या जनरल ई डब्ल्यू एस में। तो ध्यान रखना है यहाँ पे ई बी सी वाले बच्चे और बी सी वाले बच्चे, तो ई बी सी का मतलब होता है O B C non creamy layer, जो कि आपको ध्यान में रखना है, और बी सी टू का मतलब होता है ओ बी सी क्रीमी लेयर। अगर आपको नहीं पता चल रहा है तो अपने कास्ट सर्टिफिकेट में देखिएगा तो वहाँ पे लिखा रहेगा कि क्रीमी लेयर के अंतर्गत आते हैं कि नहीं आते हैं, तो आप उससे पता चल जाएगा कि आप किस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं। और ध्यान रखना ई डब्ल्यू एस वाले बच्चे अपना ई डब्ल्यू एस का सिलेक्शन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे पूछेगा आप दिव्यांग हैं कि नहीं, यानी फिजिकली हैंडीकेप हैं कि नहीं, आपको येस और नो के ऊपर क्लिक करना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपसे पूछेगा कि आपके पापा या मम्मी एक्स सर्विसमैन हैं कि नहीं, ये जैसे कि इंडियन आर्मी, एयरफोर्स या नेवी में पहले काम किए हैं कि नहीं किए हैं, उसका सिलेक्शन करने के लिए कहा जाएगा। अगर पापा मम्मी कभी काम किए एयरफोर्स में तो येस पे क्लिक करना है, नहीं किए हैं तो नो के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद पूछेगा कि आप माइनॉरिटी में बिलोंग करते हैं कि नहीं करते हैं, तो ध्यान रखिएगा जो बच्चे हिंदू हैं, जितने भी बच्चे हिंदू फॉर्म भर रहे हैं वो यहाँ पर नो के ऊपर क्लिक करेंगे, और हिंदू के अलावा जैसे मुस्लिम और क्रिश्चियन, जैन या बुद्धिज्म जो भी होंगे तो वहाँ पर यस पे क्लिक करेंगे। तो आपको ये ध्यान से भरना होगा। इसके बाद पूछेगा कि आपको पर्सनल आइडेंटिफिकेशन मार्क्स, तो यहाँ पे आपको बताना है passport, PAN card, voter ID card, Aadhaar card या ड्राइविंग लाइसेंस, आपके पास जो भी इसका नंबर है आप उसका सिलेक्शन कर कर आपको वो नंबर यहाँ पे फिलअप करना होगा, तो वो आपको नंबर यहाँ पे सही से डालना है। इसके बाद मैरिटल स्टेटस पूछा जाएगा, तो जैसे शादीशुदा है कि नहीं होते हैं, आपको मैरिड और अनमैरिड के बारे में क्लिक करना है। इसके बाद आपका हाउस नंबर पूछा जाएगा तो आपका हाउस नंबर लिखना है। अगर हाउस नंबर नहीं पता है तो छोड़ सकते हैं, अगर वार्ड नंबर पता है तो वार्ड नंबर यहाँ पे लिख सकते हैं। लैंडमार्क आपको लिखना है, नहीं पता तो छोड़ दीजिएगा। इसके बाद अपना गांव का नाम यहाँ आपको लिखना है, आपका पोस्ट ऑफिस क्या है वो लिखना है। उसके बाद स्टेट का सिलेक्शन करना है, डिस्ट्रिक्ट क्या आपका है वो सिलेक्शन करना है, और उसके बाद पिन कोड क्या है पिन कोड डालना है। अगर आप पुलिस स्टेशन देना चाहते हैं तो दीजिए, नहीं देना चाहते तो छोड़ सकते हैं। इसके बाद अगर आप परमानेंट एड्रेस करस्पॉन्डेंस सेम है तो यहाँ पर टिक करेंगे तो ऑटोमेटिक ऊपर का और नीचे का एड्रेस यहाँ पे सेम फिलअप हो जाएगा। उसके बाद आपको सेवन प्रोसीड का ऑप्शन आएगा, आपको सेवन प्रोसीड के ऊपर क्लिक करके आगे बढ़ना है।
अब इसके बाद यहाँ पर आपको फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के लिए कहा जाएगा। तो फ़ोटो याद रखना और सिग्नेचर ध्यान रखना कि आपको सौ के बी से कम का होना चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट में चलेगा। तो आपको दोनों का सिलेक्शन कर कर अपलोड फोटो और अपलोड सिग्नेचर का ऑप्शन है, आपको एक एक करके दोनों को अपलोड कर देना है। दोनों को अपलोड करने के बाद फिर यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको सेव एंड प्रोसेस का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पे आपको एजुकेशन डिटेल भरना पड़ेगा, जिसमें कि आप मैट्रिक, इंटर और ग्रेजुएशन तीनों का आपको आपको डिटेल भरना है। जैसे कि आप यहाँ देखेंगे, सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा कि आप किस बोर्ड से मैट्रिक पास किए हैं, तो वो भरना है। कब पास किए हैं उसका सिलेक्शन करना है। स्कूल का नाम क्या था उसका सिलेक्शन करना है या लिखना है। इसके बाद कितना आपको मार्क्स कितना आया था वो लिखना है, कितना में आया था वो लिखना है। उसके बाद अगर परसेंटेज यहाँ पे कैलकुलेट होके आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे इंटर का डिटेल भरने के लिए कहा जाएगा कि किस बोर्ड से पास की हैं, कब पास की हैं, कौन स्कूल से पास की हैं, कितना मार्क्स आया है, कितना का था और परसेंटेज कैलकुलेट होकर आ जाएगा। उसी प्रकार से आपका ग्रेजुएशन का यहाँ डिटेल भरने के लिए कहा जाएगा। तो ग्रेजुएशन में सबसे पहले आपको सिलेक्शन करना है कि आप B A, B S C, B com, B tech या बी फार्मेसी हैं, आपको यहाँ पर सिलेक्शन कर लेना है। इसके बाद फिर पूछा जाएगा किस बोर्ड से पास की हैं, कब पास की हैं, स्कूल या कॉलेज का क्या नाम था, कितना मार्क्स ऑब्टेंड हुआ है, कितना कटा था और यहाँ पे परसेंटेज कैलकुलेट होकर आ जाएगा। अगर आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन का डिटेल है तो दीजिएगा, नहीं है तो छोड़कर आपको सेवन प्रोसेस का ऑप्शन आएगा, आपको सेवन प्रोसेस के ऊपर क्लिक करना है। और फिर उसके बाद यहाँ पे आपको ओके का ऑप्शन आएगा, ओके के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे जितना डिटेल आपने भरा था वो सबका डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए कहा जाएगा, जैसे कि मैट्रिक का, फिर ट्वेल्थ का और ग्रेजुएशन का, तीनों का मार्कशीट अपलोड करना है। और ध्यान रखना है ग्रेजुएशन का फाइनल ईयर का मार्कशीट यानी थर्ड ईयर का आपको मार्कशीट अपलोड करना है। सेकेंडरी का मतलब टेंथ होता है, हायर सेकेंडरी का मतलब ट्वेल्थ होता है और ग्रेजुएशन आपका ग्रेजुएशन है। इसके बाद अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करेंगे जैसे S C, S T, O B C, तो आपको उसका सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। और अगर बिहार के निवासी हैं तो आपको रेसिडेंस सर्टिफिकेट यानी आवासीय प्रमाण पत्र भी आपको अपलोड करना होगा। अब ये सभी डॉक्यूमेंट जो आपको होंगे वो 200 के बी से कम का ही होना चाहिए, जो कि जेपीजी फॉर्मेट या पीडीएफ फॉर्मेट में चलेगा। ये सभी आपको अपलोड करना है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को और फिर अपलोड करते चलना है। और ध्यान रखिएगा जितना डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे उसका एक बार प्रीव्यू करके देख लीजिएगा जो आपने डिटेल भरा है वो सही अपलोड हुआ है कि नहीं हुआ है। इसके बाद यहाँ पे प्रोसीड का ऑप्शन आएगा, प्रोसीड के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब इसके बाद आपको तीन एग्जामिनेशन सिटी डालने के लिए कहा जाएगा, जो कि आपको पहले भर देना है। तो जो भी आपको यहाँ पे एग्जामिनेशन सिटी देना चाहते हैं आप यहाँ पे उसका सिलेक्शन कर लेंगे। तीनों सिलेक्शन करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और फिर नीचे आने के बाद यहाँ पे डिक्लेरेशन होगा, इसके ऊपर कंफर्म कर कर कंफर्म एंड सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे कंफर्म एंड सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे फिर से प्रीव्यू दिखेगा और आपको यहाँ पे प्रोसीड टू पेमेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप प्रोसीड टू पेमेंट के ऊपर आपको क्लिक करना है।
इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे पेमेंट टाइप का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको ऑनलाइन का सिलेक्शन करना है और यहाँ पे बताना है डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग या कोई भी अदर बैंक के नेट बैंकिंग से कटाना है, आप उसका सिलेक्शन करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि आपका पेमेंट का दिखेगा कितना फीस कटेगा, वो यहाँ पे एक्स्ट्रा चार्ज भी आपको पे, आपको पे करना होगा। उसके बाद प्रोसीड टू पे का ऑप्शन आएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ पे नीचे रहेगा पे नाउ का ऑप्शन, आपको पे नाउ के ऊपर क्लिक करना है और पे यूजिंग कार्ड का ऑप्शन आएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और फिर यहाँ पर आपका जो कार्ड नंबर है वो कार्ड नंबर देना है, एक्सपायरी डेट देना है जो एटीएम के ऊपर लिखा हुआ है, कार्ड के ऊपर क्या नाम है वो लिखना है और जो सीवीवी नंबर है वो लिखना है। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे पे नाउ का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको पे नाउ के ऊपर क्लिक करना है। तो जो भी आपके एटीएम के साथ में जो मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन होगा उसके ऊपर ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डालना है और ओटीपी जैसे डालेंगे पेमेंट कंप्लीट होगा तो आपको बैक पेज भेज दिया जाएगा जहाँ पे प्रिंट एप्लीकेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। मान लेते हैं कभी-कभी क्या होता है पेमेंट करने से आपका पेमेंट अटक जाता है, पेमेंट कट गया पर फॉर्म यहाँ पे कंप्लीट नहीं होता है। उस कंडीशन में आपको कम से कम 48 घंटा वेट करना होता है, जिससे कि आपका पेमेंट वेरीफाई होने के बाद प्रिंट आउट एप्लीकेशन मिल जाएगा। अगर वो लास्ट डेट पे अगर फॉर्म भर रहे हैं तो कोई टेंशन की बात नहीं है, आपका पेमेंट कंप्लीट हो ही जाएगा अगर पेमेंट कट गया है तो। तो इस प्रकार से जो फॉर्म है आपका आसानी से फिलअप हो जाएगा। आशा करता हूँ ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलेंगे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.